खबर जन्पत उधम सिंग नगर की जस्पूर से है जहां उत्राखंड गन्ना विकास सलाकार समीती के उपाध्यक्ष श्यामवीर सैनी मंगलवार को नादेही शुगर मिल पहुँचे जहां भाजबा करेकरताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया इस दोरान भाजबा प्रदेश कारेकरणी सदस से मनोजपाल मंडल अध्यक्ष गौतम गीरी भी मजूद रहें वहीं सलाकार समीती के उपाध्यक्ष ने नादेही शुगर मिल का निरिक्षण किया जिसके बाद गेस्ट हाउस में मिल प्रवंदन कर्मचारियों और किसानों के साथ बात चीत की ये जोरान मिडिया से रूबरू होते हुए गना समीती के उपाध्यक्ष श्यामवीर सैनी ने बताया कि देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रेत्व में प्रदेश सरकार किसानों के हिद के लिए पूरी तरह समर्पित है इसके आगे उन्हों प्रदेश सरकारे हैं और इस्पेसली उत्राखन गोवर्मेंट ये किसानों की विलाई के लिए बुरी तरह से समर्पित है किसान अंदाता है और किसान और जवान दोनों की चाहे हो वन डैक वन पैंसन हो या किसान समर्पित है वो सब को बराबर मिलनी है और विशेश करता आज का दोरा ये सीजन हमारा सुगर मील्प का अभी चलने की तैयारी में है पिहले साल गरने की कमी रही है और नो केन की समस्या कई करती मरही है हमारी सुगर मील्प में तो इस साल हमारा मोसम न अच्छा साथ दिया है उपर उस मोसम के साथ की विशे घंणा पहले से मेरे ख प्रादान आए और जो हमारे गर्न्ह किसान्थ चान गुष देखा ये समस्य हैं सर्व को क्या हैं यह सारी जानखरी जैने के बाद और समेट करने के बाद एवी संद्र के साथ मिटिंग करेंगे और फिर ये पूरी पुर्ष लिपोर्ट जो जो यहां की है वह हमारे गन्ना मंत्री के वाधन से मुख्य मंत्री को दी जाए